नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, आप चाहते हो कि कल की सुबह सफलता की किरण आपके सामने हो, कल की सुबह सफलता आपका दामन चूमे, या आप सफलता की किरण को महसूस करना चाहते हो, आप चाहते हो विजय दस्तक दे आपके यहाँ, तो कल की सुबह अलग हो आज, तो आज की रात को बदल डालो। अभी क्या करेंगे सफलता मिले, इस पे प्रयास करिएगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, बात करते हैं 31 मार्च 2022 के राशिफल और पंचांग। राशिफल और पंचांग में आऊं उससे पहले मेरा निवेदन कि एक दिन बाद नववर्ष और नवरात्रि प्रारंभ हो रहे हैं और नववर्ष और नवरात्रों पर अद्भुत उपाय gurumantra with daati maharaj पर आपको हर रोज मिले मिलेंगे, जरूर देख लें। मित्रों और साथियों, संपूर्ण राष्ट्र को नवरात्रि और नववर्ष की दिल से हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। और बात करते हैं आज के पंचांग की। चैत्र कृष्ण पक्ष चतुर्दशी, विक्रम संवत 2078, चैत्र मास की 18 पर्व से सेक्शन 1943 चैत्र 10 तद अनुसार गुरुवार 31 मार्च 2022, सूर्यकालीन तिथि चतुर्दशी, तिथि का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट, अगली तिथि अमावस्या। सूर्यकालीन योग शुक्ल योग है, योग का समाप्ति काल सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट, अगला योग ब्रह्म होगा। सूर्यकालीन करण शकुनी करण है, करण का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट पर अगला करण चतुष्पद होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बृहस्पति, नक्षत्र का समाप्ति काल है सुबह दस बजकर इकतीस मिनट, अगला नक्षत्र उत्तर भाद्रपद जो सूर्य का नक्षत्र है। तो आज चंद्रमा बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण करेगा। चंद्रमा आज मीन राशि में है। ग्रह योगायोग प्रातःकालीन, प्रातःकालीन लगन मीन लगन, लगन में सूर्य चंद्रमा और बुध, मंगलदेव शुक्रदेव शनिदेव मकर राशि, बृहस्पति देव कुंभ राशि, राहु वृषभ राशि और केतु वृश्चिक राशि है। यह है ग्रहों का संचरण। इन ग्रह योगायोगों आधार पर ही मैंने आज का राशिफल लिखा है। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर एक मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पचास मिनट, अवधि उनचास मिनट है। आज के दिन ये उनचास मिनट शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करिएगा। आज का लाभ का चौकड़िया है दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर एक बजकर उनसठ मिनट। अमृत का चौकड़िया है सुबह दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट। शुभ का चौकड़िया शाम पांच बजकर पांच मिनट से लेकर छह बजकर अड़तीस मिनट। आज का राहु काल दोपहर डेढ़ बजे लेकर तीन बजे तक और राहु काल दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। सलाह मेरी और मर्जी आपकी है। बात करते हैं यात्रा की। उत्तर दिशा की यात्रा कैरियर और कारोबार की दृष्टिकोण से अच्छी मानी गई है। आज के दिन यात्रा पे जाने से पहले साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां, काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, लेकिन जब घर से बाहर निकले तो सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। है आज आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। इकतीस मार्च आपका जन्मदिन, तो मूलांक आपका होगा तीन और एक को जोड़ेंगे तो चार, यानी जिनका जन्म इकतीस मार्च को हुआ उनका मूलांक चार होगा और उनके जीवन में अंक चार का कहीं ना कहीं महत्व देखने को मिलेगा। अंक जो अंक चार है, मूलांक चार है, उसका जो स्वामी ग्रह है वो है राहु, और उसके प्रभाव से आप एक स्मार्ट व्यक्तित्व के व्यक्ति होंगे, साथ साथ ही बहुत ही डिप्लोमेटिक, हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश आपकी रहती है। यदि आपको किसी का विरोध का सामना करना पड़ता है तो आप बड़ी चतुराई से अपने विरोधियों के साथ पेश आते हैं। आप अपनी जिंदगी को खुलकर जीते हैं, अपने आसपास के लोगों को ऊर्जावान बनाए रखते हैं, आप स्वयं खुश रखते हैं और दूसरों को भी खुश रखने का प्रयास करते हैं। आपकी एक, एक अच्छी खासी मित्र मंडली होती है और मित्रों के लिए आप काफी उदार होते हैं। आपको एक से ज्यादा विषय की जानकारी होती, लेकिन कई बार ये जानकारी होना अहंकार का कारण बन जाता है, इससे बचना चाहिए। आपके अंदर आत्मविश्वास की थोड़ी कमी रहती, जिसके कारण आसपास के आपका फायदा उठा देते, इसको जरा देख लीजिए। आप जीवन में बड़ी सफलताएं हासिल करते हैं, आपके अंदर एक जुनून है काम का, लेकिन इसके विपरीत प्रभाव से आपकी सेहत और परिवार पर पड़ता है, मैंने देखा, जरा इस पर काम करिएगा। सेहत का ध्यान रखें और परिवार को साथ लेके जाइए। आप साहसी है, लेकिन कभी-कभी आपका साहसी होना एक उपद्रव का काम बन जाता है, इसलिए साहस रहे लेकिन अति नहीं। आप समाज सुधारक भी है, हमेशा समाज को एक नई दिशा देते हैं और विश्वास में रखते हैं हमेशा लोगों को। ये था मूलांक चार के बारे में कुछ बातें आपके लिए। आपके लिए अद्भुत उपाय है gurumantra Daati Maharaj में आज के उपाय में, उस पर जरूर जाए। नमना बात करते हैं ज्योतिषी सूत्रों। धनेश यानी दूसरे भाव का स्वामी और भाग्येश यानी नवम भाव का स्वामी। भाग्येश और धनेश में युति संबंध है और ये ये युति कहीं केंद्र में है तो धन मिलता है। इन पे शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो जातक के अपने जीवन में अवश्य उच्च पद की प्राप्ति होती है। इस योग में राजनीति के क्षेत्र में और सरकारी क्षेत्र में लाभ मिलता है, या जातक स्वयं अपना कोई काम करता है और शिखर तक पहुंचता है। जातक 22 वर्ष के बाद अच्छी सफलता हासिल करता है इस योग में। धनेश और भाग्येश की युति केंद्र में हो तो न मना है। ये था आज का ज्योतिषी सूत्र। अब बात करूंगा आपके राशिफल की, और ये राशिफल आपकी चंद्र राशि, आपकी नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों की भी है, महिलाओं की है, बुजुर्गों की और बच्चों की है। और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों बारहवें भाव में चंद्रमा है और चंद्रमा आज बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण करना समय अनुकूल नहीं है। अपने क्रोध पर काबू रखें। आप नौकरी में है, आपका व्यवसाय है या कामकाज है या कोई पारिवारिक आज कोई मसला है तो निर्णय में जल्दबाजी नहीं करें और अकारण क्रोध नहीं करें।
आज कोई भूमि भवन वाहन का सौदा है तो उसमें विवाद भी है और असफलता भी है, पैसे डूब सकते हैं। आज स्वयं वाहन चला रहे तो सावधानी बरतनी पड़ेगी, किसी को उधार धन न दे। आज परिवार का साथ नहीं मिलेगा और मानसिक तनाव भी है। सुबह से लेकर शाम तक गोचर सावधानी का संकेत दे रहे हैं। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, अनावश्यक परेशानी हो सकती है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? संयम पूर्वक कार्य करें। क्या ना करें? स्थान परिवर्तन ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में 45% लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज मेष राशि वालों हनुमान जी के मंदिर में लाल पताका फहराना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन और बात करते हैं वृषभ राशि की। ग्यारह भाव में चंद्रमा, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा। आज चंद्रमा बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण करेगा। ग्रह गोचर शुभ और लाभदायक है, सफलता मिलेगी, काम बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी, पारिवारिक खुशियां और एकता बनी रहेगी और आयात और निर्यात के कार्य में विशेष सफलता मिलेगी। हर क्षेत्र में, चाहे वो कामकाज हो, चाहे नौकरी हो, व्यवसाय हो, हर जगह आपको अच्छे अवसर मिलेंगे और लाभ भी मिलेगा। आप क्या, आप विद्यार्थी हैं तो आपके लिए नक्षत्र गणना लाभ और सफलता का संकेत है। कलाकार, खिलाड़ी और युवाओं के लिए थोड़ी सी मेहनत जरूर है, संघर्ष जरूर है, लेकिन सफलता आपका दामन चूमे। क्या करें? कार्य क्षेत्र में सजग रहे। क्या ना करें? गैर कानूनी ढंग से कार्य ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज वृषभ राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार श्वेत वस्त्र कंजकों को, जो नौ वर्ष से कम उम्र की कन्या है, उन्हें कोई फ्रॉक दे दीजिए, कुछ रुमाल दे दीजिए, श्वेत वस्त्र दान में दीजिएगा। नमन आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। और बात करते हैं मिथुन राशि की। दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा बृहस्पति और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना जिस तरह की घरे योगायोग है, लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। काम बनेगा, धन की प्राप्ति होगी, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, आर्थिक उन्नति और सुख के साधन बढ़ेंगे और मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। रोग और ऋण से छुटकारा मिलेगा और ननियाल पक्ष से सुख और सहयोग मिलेगा। आप विद्यार्थी हैं, परीक्षा और प्रतियोगिता में अच्छी सफलता हासिल करेंगे। शिक्षा के दृष्टिकोण से उत्तम फलों का संकेत नजर आता है और आप युवा और कलाकार और नौकरी के क्षेत्र में भी आपको लाभ मिलेगा और परिवर्तन की संभावना भी है। क्या करें? लेन देन के कार्यों को अपनों के साथ निपटाएं। क्या ना करें? स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत रहा है। आज मिथुन राशि वालों गरीब निर्धन कंजकों को हरे वस्त्रों का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमनान किन्नर को देंगे तो और अधिक लाभ मिलेगा। और बात करते हैं कर्क राशि की। नवम भाव में चंद्रमा और नवम भाव में चंद्रमा बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है काम बनेंगे, रुकावटें दूर होगी, कामकाज में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, चाहे व्यवसाय हो, चाहे नौकरी हो, चाहे अपना कामकाज हो, लाभ की प्राप्ति होगी, आपका सामर्थ्य बढ़ेगा, परिस्थितियों में सुधार होगा, कार्य स्थिति आपके नियंत्रण में होगी, खर्चा है तो पैसों की आवक भी है, स्वजनों का साथ मिलेगा, आध्यात्म रुझान अच्छा रहेगा और कारोबारी यात्रा लाभदायक रहेगी। आप विद्यार्थी हैं, चिकित्सा का क्षेत्र, वकालत का क्षेत्र, इंजीनियरिंग का क्षेत्र, खेल का मैदान, उच्च शिक्षा का क्षेत्र, लाभ और सफलता का पूर्ण संकेत दे रहे हैं। क्या करें? भाई बंधुओं का सहयोग अवश्य करें। क्या ना करें? वाणी और व्यवहार से किसी को कष्ट न दे। शुभ अंक दो, शुभ रंग हल्का क्रीम और भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज कर्क राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार क्रीम कलर के वस्त्र, क्रीम कलर के वस्त्र, उसमें सात मुट्ठी चावल रखी, अपने ऊपर एंटी क्लॉकवाइज सात बार उसारी और शिव मंदिर में चुपचाप जाके रखा जाएगी। नमन। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव उनतीस अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। तीस साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। बात करते हैं सिंह राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा, अष्टम भाव में चंद्रमा बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय प्रतिकूल है। ऋण आदि के लेन देन में समस्या उत्पन्न होगी। धन और मानहानि का प्रबल योग है। अपनी उत्तेजना पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी और स्वजनों से मधुर व्यवहार करें। संभव तो कारोबारी यात्रा स्वयं वाहन चलाकर नहीं करें। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि जिस तरह के घर योगायोग है, आज सावधानी अपेक्षित है। आप युवा है, विद्यार्थी है, अनैतिक संबंध और अनैतिक कार्यों से दूर है। क्या करें? हिम्मत और साहस से काम करें और कार्यों में पवित्रता बहुत जरूरी। क्या ना करें? प्रियजनों से झूठ ना बोले। शुभ अंक सात, शुभ रंग गोल्डन, भाग्य आपके पक्ष में केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज सिंह राशि वालों गोल्डन कलर के कपड़े यदि किसी कंजक को दान में दे तो बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन। बात करते हैं कन्या राशि की। सप्तम भाव में चंद्रमा, सप्तम भाव में चंद्रमा सूर्य और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। काम तो बनेगा, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, पार्टनरशिप में कोई भी कार्य तो सफलता अच्छी मिलेगी। आज कारोबारी स्थिति में अनुकूल परिवर्तन होगा और मनोकूल शारीरिक संपन्न होगी। धन संबंधी समस्या का समाधान होगा। दाम्पत्य जीवन में अनुकूलता आएगी और घूमने फिरने का अवसर भी मिलेगा। आप विद्यार्थी, युवा और कलाकार हैं तो आज कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन फल बहुत मीठा होगा। खिलाड़ी और कलाकारों की मनोकामना पूरी होगी। विद्यार्थियों को पढ़ाई के परिश्रम का पूर्ण फल भी प्राप्त होगा। क्या करें? माता पिता की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें? स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। कन्या राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को हरे वस्त्रों का दान देना बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन। बात करते हैं तुला राशि की। छठे भाव में चंद्रमा और छठे भाव में चंद्रमा सूर्य और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है।
ग्रह गोचर उत्तम फलों को देने में समर्थ है। कार्य में साहस और सजगता दिखाने से लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। कारोबारी अड़चने दूर होगी, इच्छित धन की प्राप्ति होगी और मान सम्मान और मनोबल अच्छा रहेगा। आप विद्यार्थी, युवा, कलाकार, खिलाड़ी हैं तो आज देश विदेश से आपको अच्छे समाचार मिलेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी और मनोनुकूल रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। क्या करें? स्वजनों का सहयोग करें। क्या ना करें? जल्दबाजी में कारोबारी निर्णय नहीं लीजिएगा। शुभ अंक नौ, शुभ रंग गुलाबी। बाकी आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज तुला राशि वालों, किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को श्वेत रंग की वस्तुओं का दान देना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। न मना है। वो वस्त्र भी हो सकते हैं, खाने पीने की चीज, मेकअप का भी सामान हो सकता है, कुछ भी जो आपकी श्रद्धा वो जरूर दीजिएगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए चंद्रमा बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है और पंचम भाव में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि प्रयास, मेहनत, संघर्ष आपके हर कार्य में आपको सफलता के अच्छे अवसर देगा। जो व्यर्थ में भविष्य की चिंता थी, संतान को लेकर तनावग्रस्त थे, उस तनाव में कमी आएगी। पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने में आप सफल रहेंगे। कारोबारी योजना अच्छी बनेगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, आवक अच्छी रहेगी। खर्चा है लेकिन आवक धन की अच्छी है। और जिस तरह के घर योगायोग है, आज आपको अपने कार्यों में अच्छे अवसर और सफलता का योग नजर आ रहा है। धन भी मिलेगा और साथ भी मिलेगा। आप विद्यार्थी युवा है, अपने लक्ष्य के प्रति आप सजग रहते हैं तो परिणाम अच्छे मिलेंगे। मन पसंद स्कूल कॉलेज में दाखिला होगा, पढ़ाई में सफलता मिलेगी, कला और खेल के मैदान में भी अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। क्या करें? बहुत जरूरी व्यवसायिक संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए समझौतावादी नीति रखना। क्या ना करें? पारिवारिक आवश्यकता को अनदेखा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। राज वृश्चिक राशि वालों, मैरून कलर के वस्त्र में सवा किलो गुड़ू बांधकर हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर देना। नमन। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव उनतीस अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। तीस साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगायोग है, इतने सुंदर महासंयोग में तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। बात करते हैं धनुराशि, चौथे भाव में चंद्रमा, चौथे भाव में चंद्रमा सूर्य और बृहस्पति के नक्षत्र में संचरण का समय अनुकूल नहीं, ग्रह गोचर प्रतिकूल है। बोल अमोलक बोल, हिये में तोल पीछे बोल, और ताते पाव पसारी जाते लंबी। अपनी सीमाओं का ज्ञान रखे और अपनी वाणी पर संयम रखे, नहीं तो परेशानी है।
भूमि और वाहन में किया गया पूंजी निवेश नुकसान देगा और स्थान परिवर्तन कलह का कारण बनेगा। आज स्थान परिवर्तन ना करें, विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें, व्यवसाय और नौकरी के क्षेत्र में अपनों से बड़ों को नाराज नहीं करें, उन्हें साथ लेके चले। आज वाहन चलाते समय भी आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी, चोट लग सकती है, चोट दिल की भी हो सकती है, धन की भी हो सकती है और वाहन से भी हो सकती है, सावधानी अपेक्षित है। आप विद्यार्थी हैं, युवा है, कलाकार है, खिलाड़ी, अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। रात्रि भ्रमण नहीं करें, अनैतिक कार्य से अपना आप को बचा करें। क्या करें? कार्य क्षेत्र में पूर्ण नजर रखें। क्या ना करें? पारिवारिक जरूरतों को अनदेखा ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में केवल 35% लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज धनराशि आलू प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धा अनुसार पीले वस्त्र, पीली पोशाक कंजकों को दान में दे या भगवान कृष्ण के मंदिर में अर्पित करके आए तो आपके कष्ट और परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि की तीसरे भाव में चंद्रमा, तीसरे भाव में चंद्रमा बृहस्पति और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत रही कि मनो आवश्यकता की पूर्ति होगी, शास्त्र और पराक्रम बढ़ेगा, आत्मबल मजबूत होगा। ग्रह गोचर की शुभ दशा से अनुकूल फलों की प्राप्ति के साथ साथ कार्य क्षेत्र पर आपका प्रभाव रहेगा। नवीन कार्य योजना सफल होगी। चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति का योग और पारिवारिक आपसी सहयोग अच्छा रहेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा है, कलाकार हैं, आपके उम्मीदों के, आशाओं के नए पंख लगेंगे। शिक्षा में, उस शिक्षा के क्षेत्र में परीक्षा परिणाम अच्छे रहेंगे और आपकी प्रयास और आपकी मेहनत रंग लाएगी। क्या करें? अपने व्यवहार को कुशल बनाएं। क्या ना करें? लंबी यात्राएं ना करें और यात्रा में कोई लापरवाही ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत दे रहा है। मकर राशि वालों, किसी भी जरूरतमंद व्यक्ति को नीले वस्त्रों का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हुए कुंभ राशि की दूसरे भाव में चंद्रमा, दूसरे भाव में चंद्रमा सूर्य और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय ठीक है, काम करने का जो आपका अंदाज है, आपकी मेहनत, आपका परिश्रम, आपका संघर्ष आज नए संबंध बनाएगा व्यवसायिक कारोबार में। धन की प्राप्ति होगी, कामकाज संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी, अपनों का साथ मिलेगा, पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने में आप सफल होंगे। अपनों की आवश्यकता पर ध्यान देने से पारिवारिक वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। तभी व्यर्थ की भागदौड़ और व्यर्थ के चिंतन को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना और खर्चा उतना ही करें जितना आपकी सीमा है। सीमा के बाद खर्चा करना आपके लिए आज मुश्किल पैदा कर सकता है। आप विद्यार्थी, युवा और कलाकार और खिलाड़ी है तो समय ठीक है, बड़ों का सम्मान करें, बड़ों की बात माने, पढ़ाई पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए तो कैरियर, कारोबार, पढ़ाई के क्षेत्र में अच्छे अवसर प्राप्त हो। क्या करें? माता पिता की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें? स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत देने हैं। आज कुंभ राशि वालों काले वस्त्र किसी को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमनन। और बात करते हैं मीन राशि की। लगन भाव में चंद्रमा, लगन भाव में चंद्रमा सूर्य और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण करा, समय अनुकूल और लाभदायक।
आज मनो आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ मनोबल अच्छा रहेगा, वर्चस्व बढ़ेगा, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, रुके हुए सारे काम बनेंगे और मन में संतुष्टि रहेगी, बुजुर्गों का सहयोग मिलेगा, धनार्जन का मौका मिलेगा और पारिवारिक जीवन भी अनुकूल रहेगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है, सफलता मिलेगी, प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी, परीक्षा परिणाम अच्छे रहेंगे। क्या करें, सामाजिक व्यवस्था पर ध्यान दीजिए, क्या ना करें, किसी बाहरी व्यक्ति के बहकावे में नहीं आए। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज मीन राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान श्री कृष्ण को पीली पोशाक भेंट करे, बांसुरी के साथ कष्ट और पीड़ाओं से छुटकारा मिलेगा। नमो ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः निवेदन कि ये नक्षत्र गणनाओं का अनुभव है, मेरा आंकलन है, मानो न मानो आपकी मर्जी। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। आपके सवालों को जवाब दे रहा हूं जो आप कमेंट के रूप में करते। बहुत से लोगों ने कहा सब कल है कलेश पीछा ही नहीं छोड़ता, घर में कलेश, कारोबार में कलेश, नौकरी में कलेश, ऑफिस में कलेश, रिश्तों में कलेश, क्या करें? यदि आपके घर में बेर, नींबू, अनार, केले का वृक्ष है तो उसे नहीं रखना चाहिए। घर के उत्तर और ईशान कोण में गमलों में या भूमि पर सुंदर सुंदर फूल लगाने से सकारात्मक ऊर्जा रहेगी और कलह कम होगा। नॉर्थ ईस्ट में भूमि से ढाई फीट ऊपर तुलसी का पौधा लगाई। हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान में जल अर्पित कर्म, घी का दीपक जलाए, चंदन की धूप जलाए और उसके आसपास बैठकर ओम नमो भगवती वासुदेवाय इस मंत्र का जाप कुछ दिन करके देखा, कलेश से छुटकारा मिल जाएगा। नमना बात करते हैं नुस्खों की। यदि पीलिया है तो तुरंत तुरंत डॉक्टर को दिखाई। पीलिया में कोई लापरवाही नहीं, कोई चर्चा नहीं। पीलिया में राहत पाने के लिए लोह भस्म आयुर्वेद में मिल जाएगा, वहां से ले। लोह भस्म, तिल, सौंठ, काली मिर्च, पीपल, दस दस ग्राम ले लीजिए, इसको कूट पीस लीजिए, चूर्ण बना दीजिए और पाँच ग्राम, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। इसको शहद के साथ ले या छाछ के साथ ले, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और आपकी परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। नमो ये था राशिफल, नुस्खे और उपाय। पुनः निवेदन, कोई दबाव नहीं, मानो न मानो आपकी मर्जी। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास है। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं, और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।